Kanpur आए भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश उपाध्यक्ष और जिला प्रभारी पंकज सिंह ने तीन राज्यों के विधानसभा चुनाव के बाद बड़ा बयान दिया है। उन्होंने कहा कि Uttar Pradesh की सभी 80 लोकसभा सीट भाजपा के टारगेट पे हैं। वहीं जनता के पीएम मोदी पर भरोसे और कार्यकर्ताओं के दम पर भाजपा इन सभी पर विजय हासिल करने का काम करेगी। वहीं kanpur में भारतीय जनता पार्टी के क्षेत्रीय कार्यालय में पहुँचे पंकज सिंह ने कांग्रेस को निशाने पर लेते हुए कहा कि कांग्रेस का सरोकार देश हित में कभी नहीं रहा और हमेशा देश के लोगों की भावनाओं के विपरीत ये पार्टी चली है। वहीं तीन राज्यों में कांग्रेस की हार के बाद विपक्षी गठबंधन को लेकर सवाल हुए तो पंकज सिंह ने कहा कि ये गठबंधन कब तक चलेगा, इसको लेकर हमेशा से संशय व्यक्त किया जा रहा था। वहीं कांग्रेस के साथ गठबंधन का कोई पॉजिटिव एजेंडा ही नहीं है। ऐसे में लोकसभा चुनाव से पहले यह गठबंधन ध्वस्त होने लगा है। वहीं ईवीएम को लेकर एक बार फिर से उठ रहे सवालों को लेकर उन्होंने प्रतिक्रिया देते हुए कहा कि जब अखिलेश यादव की यूपी में 2012 में सरकार बनी थी तब ईवीएम ठीक लगता था। वहीं कांग्रेस ने जब कर्नाटक में सरकार बनाई तो ईवीएम ठीक थी, लेकिन जहाँ ये चुनाव हारते हैं वहाँ देश की व्यवस्थाओं पर सवाल उठाने का काम करने लग जाते हैं। उन्होंने कहा कि देश की व्यवस्थाओं पर सवाल उठाने की जगह अगर खुद को ठीक किया जाए तो इनकी पार्टी की ऐसी दुर्गति नहीं होती। वहीं राजस्थान में करणी सेना के अध्यक्ष सुखदेव सिंह गोगामेड़ी की हत्या की निंदा करते हुए भाजपा प्रदेश उपाध्यक्ष पंकज सिंह ने कहा कि उन्हें कांग्रेस शासनकाल में लगातार धमकियाँ मिल रही थीं, उनकी सुरक्षा की पूरी जिम्मेदारी कांग्रेस सरकार की थी, लेकिन अब राजस्थान में भारतीय जनता पार्टी की सरकार बन रही है। ऐसे में जो भी अपराधी सीना तानकर हत्या की जिम्मेदारी ले रहे हैं, जाँच के बाद उनके खिलाफ सख्त एक्शन होगा और अपराधियों के खिलाफ राजस्थान में भी बुलडोजर चलेगा।